है फ्रेंज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं PBIT per share calculation के बारे में कि क्यों हम लोग PBIT per share calculate करते हैं और उसका formula क्या है तो PBIT per share calculate करने से पहले हम लोगों को जानना पड़ेगा PBIT हम लोग कैसे निकल सकते हैं तो PBIT निकलने का formula simple है PBT plus interest तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं PBT यानि profit before taxes के साथ अगर company जो interest pay कर रहा है उसे हम लोग add कर दें तो PBIT हो जाता है यानि profit before interest and taxes तो यह जो interest amount है यह हम लोगों को कहां से मिलेगा तो यह simply company का जो profit and loss statement है बहां से मिल जाएगा PBT यानि profit before tax plus interest यानि company जो interest बगेरा provide कर रहा है यानि company का जो interest का खर्चा है वो तो अभी हम लोग जान लेते हैं PBIT per share हम लोग क्यों calculate करते हैं तो PBIT per share हम लोग इसलिए calculate करते हैं कि एक investor को यह जानना जरूरी है अगर company का कोई loan बगेरा नहीं होता है तो company कितना earning कर पाएगा यानि company अगर कोई भी bank या किसी भी तरीके से loan नहीं लिया है जिसके लिए company का interest बगेरा pay करना परता है तो अगर बो interest company को pay नहीं करना परता तो company कितना earning कर सकता था और PBIT per share calculation करने का जो formula है बो simple है PBIT divided by total number of outstanding shares तो इसे simply एक example के थूरू हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट हम लोग ले लेते हैं PBIT यहाँ पर मैंने लिया है thousand और जो outstanding shares बो मैंने लिया है 100 तो इसे calculate करने का formula मैंने बताया है is equal to thousand divided by यानि PBIT divided by total number of outstanding shares तो यहाँ पर अंसर आया है 10 यानि company एक share में 10 rupees earning करने का probability रखता है अगर company को कोई interest बगरा pay नहीं करना परता तो चलिए इसे एक life example के थूरू हम लोग देख लेते हैं कि PBIT हम लोग online कैसे चेक कर सकते हैं तो simply हम लोग money control के website में चले जाते हैं तो उपर में इस search button में अगर आप कोई भी company का नाम type करेंगे तो उस company के बारे में जो information है वो चला आएगा तो मैंने यहाँ पे cupid limited company का एक profit and loss statement को खोल के रखा है तो simply हम लोग देख लेते हैं इस company का PBIT पहले क्या है तो company का PBIT calculate करने का formula क्या है PBT यानि profit before tax plus interest तो company का जो profit before tax है वो है 20.91 तो simply हम लोग calculator में ले लेते हैं 20.91 प्लस company का जो interest है तो interest यहाँ पर finance cost के अंदर आता है तो interest है company का 0.11 तो company का जो total amount आता है PBIT 21.02 divided by total number of outstanding shares तो total number of outstanding shares अब लोगों को कहां से मिलेगा तो उपर में देखिए यहाँ पर एक option bar है यहाँ पर आप simply capital structure में जाके click कीजिए तो आपका निकल आएगा total number of shares का जो pattern है तो यहाँ पर देखिए shares pattern में 2018-19 का जो total shares है वो है 1 करोर 33,38,000 तो अगर मैं इसे करोर्स में convert करूँ तो यह आजाता है 1.334 क्योंकि यहाँ पर जो amount है वो करोर में दिया हुआ है यह देखिए उपर यहाँ पर यह total amount करोर पर दिया हुआ है इसलिए मुझे share को करोर में convert करना पड़ेगा तो यहाँ पर करोर पर convert करने के बाद अगर आप total number of outstanding shares को divided by 1 करोर कर देंगे तो वो amount ह यहाँ पर आ गया है 15.75 तो हम लग simply ratios में जाकर चेक कर लेते हैं कि यह amount सई है नहीं तो उपर में जो same option बार है वहाँ पर capital structure के एक दम बाजू में है ratios करके मैंने और खोल कर रखा था तो simply यहाँ पर जाकर चेक कर लेते हैं कि यह ratios क्या है तो यहाँ पर देखिए PBIT per share है 15. 15.76 तो यहाँ पर calculator पर हमारा कितना है 15.75 देखिए 75 के बाद है 7 यानि यह round figure में आ जाता है 15.76 तो उमीद है आप लोग का PBIT per share जो calculation है बहुत clear हो गया होगा अगर वीडियो knowledgeable लगाओ तो वीडियो को like कीजिए ऐसे knowledgeable वीडियो को अपने friends and family के साथ share कीजिए अगर वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और बाजो में जो बिल आइकन है उसे भी हिट कर दीजिए ताकि वीडियो का notification अब लोगों को मिल सके and thanks for watching happy investing